सो हाय गाइस, आज हम पढ़ने वाले हैं कि ये Section, सब Section और clause को कैसे रीड किया जाता है लॉ की बुक में। तो अभी हम देख रहे हैं, आप अगर यूपीएससी में हो, लॉ कॉलेज में पढ़ते हो, किसी भी चीज़ में, तो आपको ये बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले हमारे सामने Section का स्ट्रक्चर, ये मैं एग्जांपल लेके चल रहा हूँ कि ऐसा हमें दिया होता है और इसके अंदर जो टर्म्स है जैसे 10, 3, 2 और ये सेकंड, तो इसको क्या क्या होते हैं ये, तो ये जो 10 है ये होता है Section, 3 जो होता है वो होता है सब Section, ए जो है वो क्या होता है clause, और ये जो 2 लिखा हुआ है रोमन नंबर में ये होता है सब clause. अब इसको हम टोटल मिला के पढ़ेंगे कैसे, तो देखो Section 10, पहले हम इन नंबर्स को रखते हैं, जैसे Section 10 sub Section 3 clause A sub clause 2। अब इसमें एक चीज ध्यान से फिर से देखना, मैं फिर से बोल रहा हूं, Section 10 sub clause sub Section 3 clause A sub clause 2। अब आते हैं इसका नोट कि हमारा जो ये रूल है ना, ये हर जगह नहीं अप्लाई होता, इसमें थोड़ा एक एक्सेप्शन भी होता है कि ये जो, ये जो पोजीशन है ना 3 की, यहाँ पे ये कई बार इसको clause में पढ़ा जाता है और कई बार इसको सब Section में पढ़ा जाता है। ये तो फिक्स है, Section ही Section है, ठीक है, इसका यहाँ से डिफरेंस आता है। अब कब कब कहाँ कहाँ पढ़ा जाता है ये हम देखने जा रहे हैं। तो देखो भैया, यहाँ पे मैंने छोटा सा एक रूल बता रखा है आपको, छोटा सा एक अपने तरीके से एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि जो सब Sections होते हैं ना वो पैराग्राफ और जो भी पैराग्राफ्स होते हैं सब आपस में लिंक्ड होते हैं, और जो clause होता है वो आइटम्स, अभी मैं इसको लाइव प्रैक्टिकल दिखाने वाला हूँ, तो पहले एक बार आप देख लो कि लिस्ट ऑफ आइटम्स, इसके अंदर जो clause, इसके अंदर आइटम्स दिए होते हैं सब एक दूसरे का यहाँ पे इंक्लूडेड करके लिखा होता है सारा, और इंडिपेंडेंट, सारे के सारे एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होते हैं। जैसे यहाँ पे अब हम बुक को लेके चलते हैं लाइव, जैसे यहाँ से अभी आप यहाँ पे देख रहे हो डेफिनेशन, पेंसिल से लेके चलते हैं। ये जो डेफिनेशन दिया हुआ है ना, डेफिनेशन, ये तो 2 है, ये जो 2 है ये तो Section है, ये तो हमारे सामने फिक्स है, Section है, क्योंकि हमने यहाँ पर रूल क्या देखा था, ये फिक्स है, इस चाहे ये होता है clause या सब Section होगा, इसको पढ़ रहे हैं, पर ये हमेशा फिक्स है Section. तो यहाँ पे हमारे सामने क्या है 2, तो ये हो गया Section. अब ये जो है ना, ये देखोगे तो ये क्या हो रहे हैं, सारे के सारे अपने आप में पूरी डेफिनेशन दे रहे हैं। अगर मैं इसको पढ़ना चाहता हूँ तो मुझे इसकी पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैं इसको पढ़कर ऑटोमेटिकली समझ सकता हूँ, इसको भी पढ़ सकता हूँ, सब अपने आप में कंप्लीट है, ये पैरास सब अपने आप में पूरा कंप्लीटेड है, ये सारे डेफिनेशंस है, ये सब अपने आप में कंप्लीट है। ये नहीं कि मुझे ये पढ़ना है तो मुझे ये कंपलसरी पढ़ना, नहीं, मेरे को ये पढ़ना तो भी समझ में आएगा। तो इसको हम पढ़ेंगे कैसे, तो ये हुआ क्या, तो सबसे पहले तो ये देखो क्या इंडिपेंडेंट है सारे एक दूसरे से, ये पढ़ सकता हूँ मैं, ये सब अलग अलग में आप पढ़ सकते हो, ये जितने भी सब आप अकेले अकेले पढ़ सकते हो, तो ये सारे इंडिपेंडेंट है एक दूसरे से। तो इसको हम क्या कहते हैं, जो इंडिपेंडेंट होता है clause. तो ये हो गया Section 2 clause 1, Section 2 clause 2, Section 2, यहां पे देखो आप Section 2 Clause agri clause three agriculture income in agricultural income tax law, तो ये सब अपने आप में कंप्लीट है। तो ये डेफिनेशंस में ज्यादातर होता है, जो डेफिनेशंस में उसी में क्लोज लगता है। अब हमारे सामने यहाँ पे दिया हुआ दूसरा सब Section, सब Section में भी पैराग्राफ्स होते हैं और इसमें लिंकेज होता है, मतलब लिंक लिंक्ड होते हैं ये आपस में। जैसे कि देखो यहाँ पे एम्प्लॉयर है, एम्प्लॉयर में लिखा हुआ है ये एम्प्लॉयर इंक्लूड्स ये ये। अगर मैं चाहता हूँ कि एम्प्लॉयर कौन है, मैं जानना चाहता हूँ, तो मुझे दोनों डेफिनेशंस पढ़नी पड़ेगी, तभी मैं इनको समझ पाऊंगा। इसीलिए ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि दोनों पढ़ना होता है। जबकि इस केस में जो क्लोज वाला था इसमें कोई जरूरत नहीं है, मैं इसको पढ़ूंगा तो ये अकाउंटेड ईयर समझ लूंगा, एग्रीकल्चर इनकम पढ़ूंगा तो एग्रीकल्चर इनकम समझूंगा। ये नहीं है कि इसको नहीं पढ़ूंगा तो ये नहीं समझ में आएगा, दोनों अपने आप में कंप्लीट है। और यहाँ पे कोई कंप्लीट नहीं है, क्योंकि एम्प्लॉयर वही होगा जो दोनों के दोनों कंप्लीट पूरा फुलफिल करेगा, तो वही एम्प्लॉयर कहलाएगा। तो इसके अंदर ये क्या हो गया, सब Section होते हैं, ये लिंक्ड होते हैं, जबकि लास्ट वाले में कोई लिंक्ड नहीं होते। ठीक है, तो अब हम पढ़ेंगे कैसे, तो ये तो हमने ये स्टार्टिंग में पढ़ा ही था कि ये तो Section है ही, और ये फोर्टीन Section, तो Section फोर्टी और ये क्या है, इसके अंदर हम क्या पढ़ते हैं, सब Section, पैराग्राफ सब लिंक्ड है, तो इसको हम पढ़ेंगे section one, section fourteen sub section one, section fourteen इसको पढ़ना हो तो Section फोर्टीन सब Section टू, तो इस तरीके से पढ़ते हैं। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा, नहीं तो एक बार और आपको बता देता हूं ताकि जल्दी से समझ में आ जाए। देखो ये जो है डेफिनेशंस के नीचे लिखा होता है, ये सब आपस में कंप्लीट होते हैं। जैसे एग्री अकाउंटिंग ईयर, तो इसको हम पढ़ते हैं section two clause first accounting year, ये सब अपने आप में कंप्लीट है। ये नहीं है कि मैं एक नहीं पढ़ूंगा तो दूसरा नहीं समझ, जैसे बैंकिंग कंपनी पढ़ना चाहता हूँ तो मेरे को ये पढ़ना, बैंकिंग कंपनी पढ़ूंगा तभी मेरे को ये समझ में, नहीं, सब अपने आप में कंप्लीट है। तो जो कंप्लीट्स होता है उसको हम क्लोज कहते हैं। और जो दूसरा आ जाता है हमारे सामने एम्प्लॉयर, इस एम्प्लॉयर जो है इसके अंदर देखोगे तो इसके दो हैं। अगर मैं चाहता हूं कि एम्प्लॉयर मुझे पता चले तो दोनों पढ़ना होगा, एक कंप्लीट नहीं है, तो इसको हम क्या कहते हैं, सब Section पढ़ते हैं। जैसे section fourteen sub section one, section fourteen sub section two. उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नए video में। जय हिंद, जय भारत।